FOSLA जानते हो? FOSLA, F O S L A, FOSLA. कुछ लोग हो सकता है जानते हो, कुछ लोग हो सकता है ना जानते हो। बीटेक का वर्ड है। अब आपको इससे रिलेटेड एक बहुत बढ़िया इवेंट बताता हूँ। आज ऐसे ही बैठा था तो याद आ गई। एक बार Ragging का टाइम चल रहा था, तो बड़े आराम से चले जा रहे थे, सर नीचे था, एक सीनियर मिले, तो Ragging के टाइम पे सर नीचे रखना होता है ना, तो एक सीनियर मिले तो बोले सुन ए इधर आओ। पहुँचे उनके पास। अब हम दो लोग थे, कहते हैं कि FOSLA जानते हो? FOSLA. अब एक्चुअलिटी में नहीं पता था हमें भी। हमने कहा नहीं सर, हमको नहीं पता sir, sorry sir, we don't know. कहते FOSLA नहीं पता तुमको, चलो ऐसा करो, चलो आओ मेरे साथ आओ। पकड़ के ले गए अपने रूम पे, हॉस्टल में ही घूम रहे थे हम लोग। अब जब रूम में पहुँचे तो वहाँ देखा कि चार पांच सीनियर और अंदर थे, बैठे थे सब, मौज मस्ती कर रहे थे। अब वो हम दोनों को अंदर ले जाके बोलते हैं इनको FOSLA नहीं पता, बताओ बीटेक करने आ गए, FOSLA नहीं पता इनको। हमने पता नहीं यार क्या होता है FOSLA, खुद ही अब बताने लग गए। बाकी लड़के भी अरे FOSLA नहीं पता, FOSLA नहीं पता, FOSLA नहीं पता। अब Ragging टाइम था, सर नीचे था, तो देखा भी नहीं कौन कौन सीनियर थे। अब कहते कि चलो बताते हैं इनको FOSLA मतलब। तो अब हम लोग भाई खड़े हो गए वहाँ पे सर नीचे करके, हम और हमारा एक फ्रेंड। अब मुझे एग्जैक्टली याद भी नहीं है कि वो फ्रेंड था कौन हमारे साथ। कहते हैं FOSLA का मतलब होता है frustrated one sided lover association, frustrated one sided lover association. हम लोग उनका ओके सर। कहते हैं FOSLA के मेंबर हो या नहीं हो। तो हम लोगों ने दिमाग लगाया क्या मतलब, क्या मेंबर का मतलब क्या। तो मेंबर का मतलब यही निकल रहा था कि अगर वन साइडेड लवर एसोसिएशन मतलब अगर आपकी कोई गर्लफ्रेंड नहीं है then definitely you are the member of FOSLA. अब जब उन्होंने एकदम से पूछ लिया कि भाई FOSLA के मेंबर हो कि नहीं हो, तो अब इतनी देर में हम लोग दिमाग लगा लिए। हमने कहा कि सर गर्लफ्रेंड तो नहीं है, लेकिन लेकिन सर फ्रस्ट्रेटेड भी नहीं है।
तो गर्लफ्रेंड नहीं है और फ्रस्ट्रेटेड भी नहीं है तो फिर FOSLA के मेंबर तो सर हम नहीं हुए। कहते नहीं तुम तो पागल हो। हमने कहा सर पागल हैं, ओके सर। कहते देखो मैं तुमको बताता हूँ तुम कैसे पागल हो। तो हमने हमने मन में सोचा ठीक है भाई बता रहे हैं हमको बताइए कि अब उन लोगों को तो डायरेक्ट कॉन्सेप्ट था कि अगर गर्लफ्रेंड है आपकी तो आप FOSLA के मेंबर नहीं हैं, और अगर गर्लफ्रेंड आपकी कोई भी नहीं है तो आप frustrated one sided lover association के मेंबर हो गए। तो इतने से ये तो हम समझ गए थे कि लग रहा है कि सर तो कम से कम FOSLA के मेंबर हैं। <laughs> तो इतना जोर अगर FOSLA पे दे रहे हैं तो हमने तो भाई यही बोला कि नहीं सर, ना गर्लफ्रेंड है और FOSLA के मेंबर भी नहीं है। उन्होंने कहा रुको अभी मैं तुमको देखो समझाता हूँ। तो हम लोग एग्री हो गए भाई ठीक समझाइए। समझ नहीं था, Ragging टाइम था, अब जो समझाएं सब मानना ही था। कहते हैं देखो तुम दोनों को हम एक गाना देते हैं, तुमको गाना है, ठीक है, कुछ लाइन ये गाएगा कुछ लाइन ये गाएगा, और फिर उसके बाद तुम बताना कि तुम्हारे अंदर की फीलिंग्स क्या है। हमने कहा यार ये तो एक्सपेरिमेंटल टाइप की Ragging हो रही है, मन ही मन हम सोच रहे हैं। हमने कहा ये कुछ गाना आना गवा के लग रहा प्रूफ कर देंगे लग रहा है। तो हम लोग मेंटली तैयार हो गए कि ठीक है। तो हमने कहा कि सर गाना तो हमको नहीं आता गाना। कहते अरे जैसा आता है वैसे गा चल। हमने कहा ठीक है सर। तो कहते हैं कि देखो गाना वो वाला गाना है, तुम लोगों ने सुना होगा, आमिर खान की मूवी का था, अकेले हैं तो क्या गम है, कयामत से कयामत तक, अकेले हैं तो क्या गम है, बस एक जरा साथ हो तेरा। तो अब गाना वाना तो गाना आता नहीं था, बाथरूम सिंगर तो, लेकिन गाना था। तो भाई अब कोई ऑप्शन था ही नहीं, तो मूड बनाया और शुरू किया। सर नीचे ही करे करे, अकेले हैं तो क्या गम है, चाहे तो हमारे बस में क्या नहीं, बस एक जरा साथ हो तेरा। अब उस दूसरे लड़के को गाना था, तो वो बोलता है तेरे तो हैं हम कब से सनम। अब हम मज़ा देखिए, पहली शुरू की लाइन है हमारी और आखिरी की तेरे तो हैं हम कब से सनम। अब एक बड़ी अजीब सी फीलिंग आई हमारे दिमाग में कि यार ये लड़का कह रहा तेरे तो हैं हम कब से सनम। अब बस इसी पे शुरू हो गए सीनियर साहब, कहते हैं देखा देखा तो हमने तो यही कहा, सर क्या? कहते हैं, देख जब तू गा रहा था ये गाना, सोच पीछे अपने कॉलेज के जंगल है, अब ये गाना वहाँ जंगलों में ही फिल्माया गया था, सोच तू पेड़ पकड़ पकड़ के ये गाना गा रहा है, अकेले हैं तो क्या गम है, बस एक ज़रा साथ हो तेरा। और सोच अगर उधर से कोई आवाज़ आ जाए, तेरे तो है हम कब से सनम, तो तेरे को एक अजीब सी खुशी होगी कि नहीं होगी? हमने कहा हाँ सर होगी। कहते लेकिन उधर से कोई आवाज़ नहीं आई तो तू फ्रस्ट्रेट नहीं हुआ? हमने कहा, अब हमने कहा कि अब ओके के अलावा कुछ और बोला अगर, है ना, तो ये पूरी रात चलेगी रहेगी। हमने कहा यस सर, बिल्कुल सर, बिल्कुल सर, फ्रस्ट्रेट हुआ मैं सर, इसकी आवाज़ सुन के मैं और ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हुआ। कहते हैं हाँ देख यही हुआ ना, इसका मतलब तू भी कौन है? मैंने कहा यस सर मैं हूँ, FOSLA का मेंबर हूँ मैं। कहते हैं या देखा मैंने प्रूफ कर दिया ना। कहते हैं हाँ हम सब भी FOSLA के मेंबर हैं, तू भी FOSLA का मेंबर है, ये भी FOSLA का मेंबर है, हम लोगों की पूरी कमेटी है FOSLA कमेटी, आज से तू भी FOSLA का मेंबर हुआ, कोई भी पूछे तो बोलना FOSLA का मेंबर हूँ मैं। हमने कहा ओके सर। <laughs> ये थी एक बड़ी मज़ेदार घटना, FOSLA, G B Pant engineering college, Govind Ballabh Pant engineering college, Pauri Garhwal. ये वर्ड वहाँ बहुत चलता था, लेकिन जब हमारी Ragging चल रही थी तो हमको इस वर्ड के बारे में बिल्कुल भी नहीं पता था। बाद में पता लगा अच्छा भाई FOSLA कुछ होता है। तो हम लोगों ने भी इसी FOSLA के मज़े लिए जब हम लोगों का टाइम आया नेक्स्ट टाइम Ragging लेने का। So frustrated one sided lover association, हो सकता है कई लोगों को पहले से पता हो। तो दोस्तों मैंने जो आपको ये पहली घटना बताई, इवेंट वन, तो इसका टाइटल था FOSLA. अब एक इवेंट और बताता हूँ आपको, इवेंट टू, जिसका टाइटल है छोटी छोटी खुशियाँ। ये भी बीटेक की यादों का ही एक छोटा सा पार्ट है, एक छोटी सी इवेंट है। छोटी छोटी खुशियाँ देखिए कैसे मिलती थी, ठीक है, उसके लिए हम लोग करते क्या थे नाटक ड्रामे। एक हमारे बहुत ही परम मित्रों में थे, परम मित्र संदीप पांडे जी, संदीप पांडे। तो उनसे हमारी ट्यूनिंग जो है काफ़ी ज़बरदस्त बैठती थी। तो जब ये I think Ragging उस समय जस्ट ख़त्म हो गई थी, तो घर वर जा कर के फ्रेशर पार्टी वगैरह हो गई, घर गए। फ्रेशर पार्टी हम लोगों की एक ही रूम में हो जाती थी, तो अलग से पूरा एक फंक्शन नहीं होता था। सीनियर जो है वो जस्ट एक फ्रेशर पार्टी दे देते थे, एक नॉर्मल पार्टी टाइप की, स्टार्टिंग टाइम में, क्योंकि हम लोग तभी स्टार्टिंग टाइम में थे। तो ये सब हो गया, वापस चले गए घर। तो अब इवेंट टू, छोटी छोटी खुशियाँ।
तो जब घर से हम वापस आ रहे थे तो उस समय संदीप पांडे से अच्छी दोस्ती हो गई थी। तो हम लोगों की ट्यूनिंग थोड़ी इस टाइप की होती थी कि जब मैं कानपुर से यहाँ से जाता था लिंक एक्सप्रेस से, हम लोग पहुँचते थे कोटद्वार, कोटद्वार से फिर पौड़ी जाते थे बाई बस। और नॉर्मली हम लोगों की आदत हो गई थी उस टाइम तक कि बस से जाना बंद कर दिया था, फिर हम लोग जीप से जाते थे। तो संदीप पांडे और हमारी थोड़ी ट्यूनिंग इस टाइप की थी कि संदीप पांडे भी वहीं आ जाते थे कोटद्वार में, और ये कई बार हमको कोटद्वार में मिल जाते थे। तो अब जो पहाड़ी जीपें होती हैं, पहाड़ी जीपों में अगर आप नॉर्मली लोगों की चॉइस होती है कि आगे बैठें, सबसे आगे वाली सीट जो है ड्राइवर वाली सीट, उस पर दो लोग तक बैठ सकते हैं, बल्कि तीन भी हो जाते थे एक्स्ट्रा, तो टोटल चार हो जाते थे आगे। जो बीच वाली एक सीट और होती थी लंबी लंबी, तो उसमें भी लगभग चार लोग या ज़्यादा भर दिए उन्होंने तो पांच लोग, मोस्टली चार। और जो सबसे पीछे होती थी, सबसे पीछे ऐसे साइड वाली जो रहती हैं, तो दो इस तरफ दो इस तरफ। तो हमारी और संदीप पांडे की चॉइस रहती थी पीछे वाली सीट पे बैठने की। मोस्टली लोगों की चॉइस रहती थी आगे सीट पे बैठने की। आगे क्यों? क्योंकि जब पहाड़ों पे रास्तों में ऐसे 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 पता नहीं कैसे कैसे गाड़ी चलती है यार, तो लोगों को वोमिटिंग टाइप की फील होने लगती है। अब हम थे इन चीज़ों में मजबूत, हमको ये कुछ नहीं फील होता, कहीं भी चले जाएं कुछ भी। पांडे जी भी मजबूत, तो हम लोग पीछे ही बैठते थे हमेशा। तो जब पीछे हम लोग बैठे हैं तो कभी-कभी इसमें एक दो लोग और भी हमारे साथ देते थे पीछे बैठने में। तो जब पीछे हम लोग बैठे हैं तो हम लोग एक आदत हो गई थी जिसमें हम लोग छोटी-छोटी खुशियाँ ढूंढते थे। आप लोग आदत जब मैं बताऊंगा तो आप हो सकता है हंसोगे, ये क्या पागल। तो जब जीप चली और पहाड़ों पे चढ़नी चालू हुई तो नॉर्मली कई बार शाम का टाइम, दोपहर का टाइम जब जीप चल रही होती, तो जब जीप आगे चले, अब हम लोग पीछे बिल्कुल इंतज़ार करें कि कोई दिखे, कोई दिखे, कोई दिखे, कौन दिखे। तो जो गांव की पहाड़ी लड़कियां सुंदर सुंदर, वो कई बार दिखे हम लोगों को, कुछ वो बोझ वगैरह लादे हुए, जानवरों का चारा वगैरह लेके आने वाली, या कुछ और सुंदर सुंदर पहाड़ों की लड़कियाँ वही सुंदर होती। तो अब इंटेंशन हम लोग कोई बिल्कुल ख़राब नहीं, इंटेंशन कोई भी बिल्कुल ख़राब नहीं, बस छोटी खुशियाँ ढूंढ रहे हैं हम लोग। अब जैसे ही वो दिखें और जीप जब उनके बगल से निकल जाए तो हम लोग हाथ हिलाएं ऐसे करके, हम भी संदीप पांडे भी। तो जब हाथ हिलाएं तो पहाड़ी लड़कियां थोड़ी बोल्ड होती हैं इन सब चीज़ों में।
कि अगर किसी ने ऐसे हाथ हिलाया, ठीक है आपको मैं बता रहा हूँ, तो वो भी ऐसे हाथ हिला देती हैं और मुस्कुरा मुस्कुरा भी देती हैं बहुत बढ़िया सा। तो वो भी अगर हाथ हिला दे तो हम लोग उतने में ही खुश, और फिर वो तो पैदल पैदल आ रही हैं और हमारी जीप आगे निकल जाए, इतने में ही खुश। तो ये हम लोगों ने जब फर्स्ट ईयर में रहे हैं तब भी किया है, जब सेकेंड ईयर पहुंच गए तब भी किया है, और फिर ये एक्टिविटी फिर धीरे धीरे थर्ड ईयर से बंद हुई। तो फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर तब बिल्कुल वो कहते हैं ना मचलते हुए, बिल्कुल यंग यूथ। तो इस टाइप की जो घटनाएं हैं कि जैसे ऐसे हाथ हिला देना, जैसे ही देखा हाथ हिला दिया हेलो, उधर से भी हेलो मुस्कुरा दिया उन्होंने। तो ये छोटी छोटी खुशियाँ, लेकिन इंटेंशंस बिल्कुल साफ, क्योंकि इतने में ही खुश थे हम, बाकी कुछ नहीं। तो ये क्लियर करना बहुत ज़रूरी है। क्यों? उसका रीज़न है, उसका रीज़न ये है कि आजकल आजकल सिनेरियो चेंज है। आजकल लड़के बाइक से निकलते हैं, बगल से वो कुछ टिप्पणी करके निकल जाते हैं, फिर पकड़े जाते हैं, फिर कूटे भी जाते हैं। अगर पकड़ लिया किसी ने तो कूटे जाते हैं, क्योंकि यहाँ ये टिप्पणी करते हैं, गलत बोलते हैं। तो ये तो गलत है, ये नहीं करना चाहिए बिल्कुल भी, बिल्कुल ही गलत है। तो जस्ट एक मैंने आपको मज़े के लिए एक घटना बताई। तो टोटल ये दो इवेंट्स थी जो दिमाग में आया, मन में आया, तो मैंने कहा कि चलो डिस्कस करते हैं बीटेक की यादों में, क्योंकि यादें तो हैं, अच्छी यादें, बढ़िया यादें। तो संदीप पांडे जी हो सकता है देखें ये वीडियो, तो उन्हें भी मेमोराइज़ होगा। तो दोस्तों बने रहिए हमारे साथ और करेंगे ऐसी ही बढ़िया बढ़िया बातें, और सिर्फ बातें नहीं, बहुत कुछ है इस चैनल पे। हमारी प्लेलिस्ट में जाइए तो वहाँ से आपको मिलेगा कि किन किन अलग अलग फील्ड्स में हम वीडियो बना रहे हैं। है टोटल एक फैमिली एटमॉस्फेयर। तो बने रहिए हमारे फैमिली चैनल पे, फिर मिलेंगे फ्रेंड्स, दोस्तों, नमस्कार, बाय बाय, बाय बाय।